अकबर और बीरबल कहानी उन प्रशनों के उत्तर बड़ी तर्क पूर्ण ढंग से दिया करते थे इसी क्रम में एक दिन बादशा ने सोचा के बीरबल से कोई ऐसा प्रशन पूछना चाहिए जिसका उत्तर देने में उन्हें कठेनाई हो इस तरह कुछ दिन बीट गए एक दिन बीरबल अपनी घर जा रहे थे उन्होंने एक वरीब बालिका को देखा वह सड़क के किनारे बैठी एक एक चना आराम से खा रही थे बीरबल ने उससे पूछा तुम एक एक दाना क्यों खा रही हो बच्ची ने बड़े विश्वास से कहा बिक्षा में यही थोड़े से चने मिले हैं यदि मैं इन्हें एकदम खा जाऊं तो फूख एकदम तंग करेगी इसलिए एक एक दाना खाकर बीच बीच में पानी पी रही हूं इससे बहुत देड तक पेट को सहारा मिल जाएगा बच्ची का उत्तर सुनकर बीरबल बहुत प्रसन्य हुए और उन्होंने सोचा कि यह बच्ची अनाथ है परन्तु बुथिमान है भीक मांग कर निर्वाह करती है इसे घर ले जाना चाहिए यह सोच कर बीरबल उसे अपनी साथ घर ले आए और पुत्री के समान उसका पालन पोशन करने लगे थोड़े ही दिनों में अच्छा खाने पीने से लड़की हृष्ट पुष्ट हो गए वह भी बीरबल के समान ही कठन प्रशनों के उत्तर सरलता से दे देती थी एक दिन बादशा अकबर ने बीरबल से एक साथ तीन प्रशन पूछ डाले इश्वर कहां रहता है? इश्वर कैसे मिलता है? वह क्या करता है? बीरबल के लिए ततकाल तीनों प्रशनों के उत्तर देना संभव नहीं था इसलिए उन्हों ने कहा जहापना आपने कई दिनों के बाद सोच कर प्रशन किये हैं अता मुझे भी उत्तर देने के लिए कुछ समय तो मिलना ही चाहिए बादशा ने स्वीकार कर लिया और उन्हें एक सप्ताह का समय दिया बीरपल घर आय तो तीनों प्रशन उनके दिमाग में चक्कर काट रहे थे उनके उत्तर सूज नहीं रहे थे वे चुपचाप चारपाई पर लेट गए उस लड़की ने देखा कि आज पिताजी चुपचाप चारपाई पर लेट गए हैं अवश्य ही कुछ कारण है उसनी पूछा पिताजी आप कुछ परिशान से लग रहे हैं कृप्या बताईए आपकी चिंता का क्या कारण है बीरपल ने पहले तो कुछ नहीं बताया मगर बच्ची की हट के सामने उन्हीं जुकना ही पड़ा उन्होंने कहा बेटी आज बाच्चा ने एक साथ ऐसे तीन प्रश्न पूछे जिनका मैं उत्तर न दे सका वे प्रश्न तुम्हारी समझ से भी उपर है अताप बताने का कोई लाब नहीं लड़की ने हट करते होए कहा आप बताएं तो सही शायद मैं उत्तर दे सकूं कभी कभी छोटी वस्तू बड़ी वस्तू से भी अधिक लाबकारी हो सकती है जो काम सुई कर सकती है तलबार नहीं कर सकती बीरपल ने उसे तीनों प्रश्न बारी बारी से बताए इश्वर कहां रहता है? वह कैसे मिलता है? वह क्या करता है? प्रश्न सुनकर लड़की ने मुस्कुराते हुए कहा पिता जी ये भी कोई प्रश्न है आप चिंता मत कीजिए आप बादशा से बस इतना कह दें कि इन प्रश्नों का उत्तर तो मेरे पुत्री ही दे देगी आप मुझे राज महल अपने साथ ले चलें लड़की ने जिस आत्मविश्वास से यह बात कही थी बीरबल को भी विश्वास हो गया कि लड़की उत्तर देने में समर्थ है अगले ही दिन दरबार में बीरबल गए तो लड़की को साथ ले गए बादशा ने बीरबल से पूछा बीरबल प्रशनों के उत्तर खोज कर लाए हो बीरबल ने उत्तर दिया जहापना ऐसे सरल प्रशनों के उत्तर तो मेरी यह लड़की ही दे देगी आप इससे पूछ लीजिए अकबर बेटी, तुम मेरे तीनों प्रश्णों के उत्तर दोगी? लड़की ने अकपर को नमस्कार करते हुए कहा जहापना मैं प्रयत्न अवश्य करूँगी अकपर ने प्रश्ण पूछना शुरू किया अकपर, इश्वर कहां रहता है? लड़की, महराज, दूद मंगवाएं लड़की ने दूद में शक्कर मिलाई और बादशा को देख कर पूछा जहापना दूद का स्वात कैसा है? अकपर, मीठा लड़की, पर बादशा सलामत इसमें शक्कर कहां है? अकपर, शक्कर तो घुल गई, सारे दूद में शक्कर है लड़की, हुजूर, जैसे दूद में मीठा मिला है ऐसे ही इश्वर संसार की प्रत्येक वस्तू में रहता है बादशा ने लड़की को शाबाशी दी और दूसरा प्रश्न पूछा इश्वर कैसे मिलता है? लड़की, जहाँ पना, थोड़ी दही मंगाईए दही मंगवाया गया लड़की, जहाँ पना, बताईए, इसमें मक्खन है की नहीं? अकपर, मक्खन तो है? लड़की, पर मक्खन कहां है? अकपर, वह ऐसे नहीं दिखता वह तो दही को बिलोने पर निकलता है लड़की, आपके दूसरे प्रश्न का यही उत्तर है जहाँ पना जैसे दही को बिलोने से मक्खन मिलता है उसी प्रकार, ध्यान लगाने से और मन को एकागर करने से ही इश्वर की प्राप्ती होती है अकपर, लड़की की बुद्धी मत्तापन आश्चरिय चकित रह गए अकपर, अब तीसरे प्रश्न का उत्तर दो इश्वर क्या करता है? लड़की, जहाँ पना इस प्रकार का उत्तर कीवल गुरु ही दे सकता है क्षमा करें, आप मुझे यदि गुरु स्विकार करने तो उत्तर मिल सकता है अकपर, ठीक है, तुम गुरु, मैं शिश्य लड़की, श्रीमान, गुरु का स्थान उचा होता है और शिश्य का नीचे, आपने मुझे गुरु माना है अता, आप सिंघासन से उतर कर नीचे आसन पर बैठने का कष्ट करें अकपर सिंघासन से उतर कर नीचे आसन पर बैठ गए लड़की सिंगासन पर बैठ कर बोली जहाँ पना आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा लिकिन बादशा को कुछ भी समझ नहीं आया लड़की बादशा इस समय आप नीचे बैठे हैं और मैं खरीब लड़की आपके सिंगासन पर बैठी हूँ इश्वर यही करता है वह कभी बादशा को भेकारी और कभी बेकारी को बादशा बना देता है अकपर ने लड़की की सूच बूच और बुद्धी की बहुत प्रशन साकी और उसे अनेक उपहार भेट स्वरूप दिये